Hi everyone, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। Welcome back to Deep's All in One channel. आशा करती हूँ कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज का ये व्लॉग है एटीन्थ ऑफ जनवरी का, जिस दिन हमारे चैनल को दो साल पूरे हुए हैं। और सबसे पहला काम था भगवान जी से आशीर्वाद लेना, क्योंकि बड़ों के आशीर्वाद, भगवान के आशीर्वाद के बिना कुछ भी चीज़ होना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो सुबह उठकर सबसे पहले मैंने भगवान का आशीर्वाद लिया और thank you बोला उनको। Thank you बोलना इनफ नहीं होता है, बट स्टिल बहुत बहुत धन्यवाद भगवान का कि उन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं कुछ चीज़ें इस कम्युनिटी पर शेयर कर सकूं और कुछ लोगों को अगर थोड़ा सा भी फ़ायदा मेरी वीडियो से मिले तो ये चैनल बनना जो है वो सफल हो जाता है। हमेशा बोलती हूँ पर्पस कुछ और था इस चैनल के बनने का, और आज ये किसी और ही मुकाम पर है जो मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। और इसका मैं कहूँगी नाइन्टी परसेंट श्रेय जो है वो आप सभी को जाता है, जिन्होंने इतना प्यार दिया, इतना सराहा मेरे काम को कि बस शब्द नहीं है। तो चलिए सेलिब्रेट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर केक बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने हाफ कप चॉकलेट ली है, उसके अंदर एक कप मैंने गर्म पानी डाला है, उसके बाद हाफ कप मैंने उसमें ब्राउन शुगर डाली है और हाफ कप ही मैंने इसके अंदर ऑयल ऐड किया है। इन सारी चीज़ों को हमें मिक्स कर देना है और जो पानी है वो गर्म है जैसा कि मैंने बताया है। और चॉकलेट आप कोई भी ले सकते हैं, मैंने डेयरी मिल्क की ली है, जो मिल्क चॉकलेट आ रही है उसको मैंने ग्रेट कर लिया था। तो इन चीज़ों को अच्छे से घोल के हम थोड़ी देर साइड में रख देंगे और गर्म पानी की वजह से चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और हम ब्लैक फॉरेस्ट केक बना रहे हैं। यहाँ पर मैंने लिया है हाफ कप मिल्क और उसके अंदर एक टीस्पून मैंने विनेगर ऐड कर दिया है और इसको घोलकर हम पाँच मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। ये हमारा बटर मिल्क तैयार हो जाएगा पाँच मिनट में। इसके बाद वर्क करते हैं हम ड्राई इंग्रेडिएंट की तरफ। तो यहाँ पर मैंने वन एंड हाफ कप लिया है वीट फ्लावर और साथ ही मैंने उसमें डाला है दो टेबलस्पून कोकोआ पाउडर, एक टीस्पून मैंने इसमें डाला है बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ बेकिंग सोडा। तो ये सारा ड्राई इंग्रेडिएंट इसके अंदर जाएगा और इसके बाद इन सब चीज़ों को आप छान लें और अगर कोई लम्प हो तो उसको अच्छे से ब्रेक कर लें जैसे मैंने ब्रेक किया है। तो ड्राई इंग्रेडिएंट यहाँ पर हमारे डन हो गए और जो कोको पाउडर होता है या कोकोआ पाउडर <laughs> जो मैंने अभी बोला है या ककाओ पाउडर जो भी आप यूज़ करें तो थोड़ा कम डालें क्योंकि फिर उससे कड़वा टेस्ट आने लगता है, तो बिल्कुल थोड़ा ही आपको डालना है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर दी हैं। इसके बाद जो हमने चॉकलेट वाला मिक्सचर बना के रखा था वो सारा हमें इसके अंदर पोर कर देना है और इसका बिल्कुल स्मूथ बैटर बनाकर हमें तैयार करना है। तो इसको बिल्कुल अच्छे से आप घोल लें, बहुत ज़्यादा ना फेंटें कि हाँ बिल्कुल इसके अंदर से रेशन ख़त्म ही हो जाए, लेकिन बस इसको घोल लें आप। और इसका बैटर जो है हमें थोड़ा सा पतला बना के तैयार करना है। जो नॉर्मल केक होते हैं उनका फिर भी हम थोड़ा सा थिक रखते हैं जो एगलेस बनाते हैं, लेकिन इस वाले केक को हमें थोड़ा सा पतला रखना है। इसके बाद जो हमने बटर मिल्क बना के तैयार किया था वो हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके बाद आप इसको अच्छे से घोल लें और आप देखेंगे कितना बबली सा ये इसका टेक्सचर होता है। बिल्कुल लास्ट में हम इसके अंदर डाल देंगे थोड़ा सा वनीला एक्सट्रैक्ट और इससे जो फ्लेवर है वो बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाता है। और आज का जो ये केक है उसके लिए आपको किसी अवन की ज़रूरत नहीं है, किसी कढ़ाई की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम बहुत डिफरेंट स्टाइल में बनाएंगे इसको और हर कोई बना सकता है, एवरीवन। और इस तरह से आप किसी भी तरह का कोई भी केक बना के तैयार कर सकते हैं जैसा मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो यस, आज का जो केक है वो हम बनाएंगे फ्राई पैन में। तो मैंने फ्राई पैन लिया है छोटा और थोड़ा सा मैंने ऑयल लगा दिया है उसमें चारों तरफ, बिल्कुल थोड़ा सा ही डाला था। इसके बाद मीजर करके एक कप के करीब मैं इसके अंदर डाल दूंगी ये बैटर। हीट को आपको बिल्कुल स्लो रखना है, बिल्कुल स्लो, और इसको कवर करके आप रख छोड़ें। पाँच से सात मिनट इसको लगते हैं, बीच में आप चेक कर लें तो ये ऊपर से भी आपको लगने लगेगा। इसके बाद आप इसको फ्लिप कर दें और दूसरी तरफ से आपको इसको सिर्फ एक मिनट के लिए पकाना है। तो टोटल इसको बनने में जो है वो सात मिनट लग जाते हैं। मेक श्योर जो हीट है वो बिल्कुल कम हो, बिल्कुल कम। और इसके बाद बस आप इसको निकाल लें। और पूरा जितना बैटर मैंने तैयार किया है उसमें अगर एक एक कप का मैं मेजरमेंट लूँ तो लगभग साढ़े चार कप ये बैटर बन के तैयार होता है। तो हमारे चार बिल्कुल बिग साइज़ के यहाँ पर ये इस तरह से केक से बन के तैयार होते हैं और एक थोड़ा छोटा बनता है। तो जिस तरह से मैं फ्लिप कर रही हूँ बस आप देख लें। और हीट आप देख सकते हैं कि मैंने बिल्कुल छोटे चूल्हे पर रखी हुई है और बिल्कुल ही मैंने इसको सिम पे किया हुआ है। बहुत इजी है और बहुत लाजवाब बनता है। तो जब तक हमारे सारा केक बन के तैयार हो रहा है तब तक यहाँ पर हम व्हिप्ड क्रीम बना के तैयार करते हैं। तो ये नॉर्मल क्रीम है, फ्रेश क्रीम अमूल की आप ले सकते हैं। उसमें मैंने थोड़ी सी शुगर डाली है। शुगर का अपने टेस्ट के हिसाब से आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा ही मैंने इसमें वनीला एक्सट्रैक्ट डाला है और इसके बाद बस इसको हमें अच्छे से विस्क कर लेना है। मेरे पास ये बीटर है तो मैं इससे कर लेती हूँ, आपके पास ये हो तो ज़्यादा बेटर है, अदरवाइज़ फिर हाथ दर्द करने लगता है। और आप चाहें तो बाज़ार से बनी बनाई जो व्हिप्ड क्रीम आती है आप वो भी ला सकते हैं, लेकिन घर में भी ईजिली बन जाती है। तो देखिए देखते ही देखते ये थिक होने लगेगी और जब ये प्रॉपर अच्छे से थिक हो जाएगी उसके बाद आपको इसको रोक रोक कर धीरे धीरे चला कर देखना है, क्योंकि अगर एक पॉइंट भी थोड़ा सा इधर से उधर हुआ तो इस क्रीम से बटर निकल आएगा और ये आइसिंग के लिए परफेक्ट नहीं होगी। तो यहाँ पर जब ये इस तरह से थिक होने लगे ना, तो आप इसको इस तरह से रोक कर चला कर देखें और जब तक स्टिफ पीक्स इसकी ना बनने लगे तब तक आपको इसको विप करना है। तो यहाँ पर जैसी मुझे चाहिए ये ऑलमोस्ट ऐसी तैयार होने लग रही है। और इसके बाद आप इसको बस फ्रिज में रख दें और जब केक आपका ठंडा हो जाए उसके बाद आप इससे वर्क करें, पहले वर्क ना करें। तो यहाँ पर जो मेरे जितने भी केक थे वो बन के तैयार हैं। तो इनको इक्वल साइज़ देने के लिए मैं इस तरह से बोल रख रही हूँ और नाइफ से काट रही हूँ। अगर आपके पास कोई भी शार्प एज का कोई बोल है तो बस वो रख के आपको काट देना है। मेरे पास कोई भी ऐसा नहीं था तो इसलिए मुझे नाइफ जो है वो यूज़ करना पड़ा। तो ये देखिए आपका केक कितना यमी बन के तैयार होता है। तो जिस तरह से मैंने बैटर बनाया, आप चाहें तो बिल्कुल उस तरह से अवन में भी बेक कर सकते हैं अगर आपके पास अवन है। बस सारे बैटर को आप केक टिन में डाल दें, बेक कर लें और उसके बाद इस तरह इसको स्लाइस कर लें। और मैंने यहाँ पर क्योंकि ये फ्राई पैन में बनाया है तो बस जो है ये ऑलरेडी स्लाइस किया हुआ है तो मुझे इसको स्लाइस करने की ज़रूरत नहीं है। तो बस यहाँ पर अब मैं इसको अच्छे से काट लूँगी और सारे के सारे जो हैं वो इक्वल साइज़ के बन जाएंगे। और जो ये किनारे निकले हैं इनको फेंकने की ज़रूरत नहीं है। इनकी मैं एक रेसिपी अपनी एक दो वीडियो के बाद आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी, मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। तो ये फेंकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, एक एक चीज़ काम आने वाली है। तो इनको आप स्टोर करके रख दें और यहाँ पर हमारा जो केक है वो तैयार है। तो अब हम इसको डेकोरेट करना शुरू करते हैं। तो मैंने थोड़ा सा ये शुगर सिरप बना दिया था, बस दो चम्मच चीनी है, थोड़ा सा पानी है और वो मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा ड्रिजल कर दिया। इसके बाद थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी जैम था तो वो मैंने थोड़ा सा अप्लाई किया, बिल्कुल थिन लेयर। और उसके बाद क्रीम की आपको लेयर इसके ऊपर लगा देनी है और थोड़ा सा इक्वल रखें। फिर दूसरा जो है आप वो इसके ऊपर प्लेस कर दें, थोड़ा सा शुगर सिरप लगाएं, थोड़ा सा जैम लगाएं, फिर आप क्रीम जो है वो बना दें। तो आ, मेरे पास टोटल जो है ये फाइव लेयर्स बन थी, लेकिन मैंने चार का ही बनाया क्योंकि साइज़ थोड़ा छोटा था तो वो बहुत ऊंचा लग रहा था केक। तो बस मैंने चार लेयर ही रखी हैं और बाकी का जो एक था वो मैंने ऐसे ही रख दिया था और उसको फिर मैं अपनी दूसरी रेसिपी में यूज़ करूँगी जब आपको मेरी आने वाली वीडियो में देखने को मिलेगा। तो तीन लेयर यहाँ पर तैयार हैं। अब यहाँ पर मैं फोर्थ लेयरिंग कर रही हूँ। तो शुगर सिरप जो है वो इसको बहुत मॉइस्ट रखता है और मैं आपको बता नहीं सकती, फ़ोटोज़ आपने शायद कम्युनिटी टैब पर, instagram पर देख ही लिए होंगे। प्रोफेशनल केक ये बन के तैयार होता है। और अगर आप किसी को ना बताएं ना, जैसे कि मैंने <laughs> नहीं बताया था कि मैंने इसको किस तरह से बनाया है, किसी को यकीन नहीं हुआ होगा कि ये फ्राई पैन में बना हुआ है। तो जब आप इसको बनाएंगे ना, उसके बाद आप आकर मुझे बोलेंगे thank you Deepika, और मैं फिर से आपको बोलूँगी you most welcome.
तो आपको अब अवन बाय करने की ज़रूरत नहीं है, आप इस तरह से भी केक बना सकते हैं। सो ईजी और बिल्कुल वही टेक्सचर आता है जैसे कि आपने इसको अवन में बेक किया हो। तो बस यहाँ पर थोड़ी सी जो है वो डेकोरेशन चल रही है, सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत इजी है। मैं कोई <laughs> प्रोफेशनल बेकर नहीं हूँ, लेकिन जो टेस्ट है ना वो ऑसम होता है। तो बस थोड़ी सी मैंने इसके ऊपर डिज़ाइन बनाया है, ग्लेज्ड चेरीज़ लगा दी हैं। इसके बाद थोड़ी सी मैंने चॉकलेट ग्रेट कर ली थी तो वो मैंने बीच में लगा दी है। तो ये देखने में बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे कि आप अभी बेकरी से ब्लैक फॉरेस्ट केक जो है वो बाय करके लेकर आए हैं। So just look at it. तो ये है फाइनल लुक हमारे केक का। और किस किस का मन कर रहा है फ़िलहाल इस केक को बस फटाफट कट करके खा जाने का। मेरा फिर से मन कर रहा है, ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, बट जल्दी ही अद्वी का बर्थडे आने वाला है और उस पर मैं एक और बहुत ही डिफरेंट स्टाइल का केक आपके साथ शेयर करूँगी। So make sure you stay tuned और आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, तभी आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलेंगी। तो यहाँ पर हमारी जो फैमिली है वो काट रही है केक और सेलिब्रेट कर रही है सेकेंड एनिवर्सरी और second birthday, whatever you want to say, हमारे Deep's all in one channel का। तो बस इसी तरह से अपना प्यार देते रहिए। I know कि मेरी वीडियोस जो होती हैं वो बहुत सिंपल होती हैं, कोई बहुत ज़्यादा मिर्च मसाला नहीं होता है, कोई कंट्रोवर्सी नहीं होती है। और मुझे ये भी पता है कि मेरी जो ऑडियंस है वो बिल्कुल सेट है, उतने ही लोग हैं, तो शायद इसी वजह से बहुत ज़्यादा व्यूज़ भी अट्रैक्ट नहीं कर पाते हैं। But at least I am satisfied कि एक डिग्निटी के साथ, एक वेल बिहेव्ड मैनर के साथ मैं इस चैनल को चला रही हूँ और वो मेरे लिए मोर देन इनफ है। क्योंकि अगर मैं कुछ भी बिना बात ही कंट्रोवर्सी या कुछ भी उल्टा सीधा करने की कोशिश करूँगी तो उसका इम्पैक्ट मेरी फैमिली पर ज़रूर जाएगा। लाइक मेरे मम्मी पापा भी देखते हैं, मेरे ससुराल वाले भी देखते हैं। तो हमेशा वो करो जिससे आप कभी भी अपने जो आपसे प्यार करते हैं ना वो नीचे ना देखें। तो बस वही है कि जैसा भी चल रहा है, जितना भी चल रहा है, I am satisfied, I am happy. कभी कभी थोड़ा बहुत मोरल डाउन होता है कि जब इतनी एफर्ट करके आप एक वीडियो बनाओ और वो वीडियो आपको उतना ना दे पाए जितना आपने उसके ऊपर टाइम लगाया है, तो थोड़ा लगता है। But still at the end यही आता है कि एटलीस्ट मैंने जो किया वो सब कुछ अच्छा किया और प्यार करने वाले तो हैं ना। तो बस इसी तरह से प्यार देते रहिए। और I know कि थोड़ा सा सैचुरेशन लेवल जो है वो आ ही जाता है, क्योंकि मेरी वीडियोस में हम तीन ही लोग आपको देखने को मिलते हैं, वही घर देखने को मिलता है, वही किचन देखने को मिलती है, वही सफाई होती है। But this is my life, just for the sake of video I can not pretend कि मैं कुछ ऐसे ही करूं और वो आपको दिखाऊं।
तो सिंप्लिसिटी की इतनी ज़्यादा वैल्यू नहीं होती है, बट जिन लोगों को होती है उनको बहुत होती है। तो जो इस बात को समझेंगे <laughs> वो समझ ही जाएंगे, कुछ और कहने की ज़रूरत नहीं है। बट इतना ही कहूँगी कि thank you so much. कभी नहीं सोचा था कि ऐसा होगा, ये दिन आएगा। I am so thankful to all of you. बस साथ मत छोड़िएगा। Thank you, thank you so much. तो बस यहाँ पर हम केक एंजॉय कर रहे हैं, और जब आप ये केक बनाएं तो मेरे साथ पिक्चर्स ज़रूर शेयर करें और प्लीज़ ज़रूर बनाकर खाना, ताकि मुझे लगे कि आप लोगों ने भी सेलिब्रेट किया है। और अद्वी जो है यहाँ खूब सारा खा चुकी है और अब उसके पेट में और जा नहीं रहा है। और यहाँ पर जो अद्वी कह रही है वो आपको बिहाइंड the scene uncut में वीडियो के लास्ट में मिलेगा कि उसने मुझे यहाँ पर क्या कॉम्प्लीमेंट दिया है, तो <laughs> ज़रूर देखिएगा जो फ़नी मोमेंट है इस वीडियो का, क्योंकि वो कई बार ऐसी बातें करती है जैसे कोई दादी अम्मा हो, इस तरह की बातें होती हैं। तो केक वगैरह खाने के बाद हम लोगों ने मूवी देखी, which one, Pagalpanti I think, और वो बहुत हंसी वाली मूवी है, ज़रूर देखना। तो वो मूवी देखी और उसके बाद डायरेक्ट अब मैं मिलूंगी आपसे डिनर की प्रिपरेशन पे, जिसमें मैंने बहुत ही यमी वाली कचौरियाँ आज बनाकर तैयार की हैं, तो वो बहुत टेस्टी बनती हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कचौरियाँ। तो दो कप यहाँ पर मैंने होल व्हीट फ्लावर लिया है, आधा चम्मच मैंने उसमें डाल दी है अजवाइन हाथों से क्रश करके, टेस्ट के हिसाब से थोड़ा सा सॉल्ट डाला है। सारी चीज़ों को मिक्स करना है। इसके बाद गुनगुने पानी से आपको इसका सॉफ्ट आटा बनाकर तैयार करना है। पूरियों वाला टाइट नहीं बनाना है, सॉफ्ट रखना है। रोटी के आटे से थोड़ा सा टफ, लेकिन पूरियों वाला नहीं बनाना है, क्योंकि जब भी आपको स्टफिंग वाली चीज़ बनाते हैं और अगर आप आटे को बहुत ज़्यादा टाइट कर देंगे तो फिर आपको बेलने में दिक्कत होगी और जो स्टफिंग है फिर वो ख़राब हो जाएगी, वो बाहर आने लगेगी और आपकी कचौरियाँ या पूरियाँ जो भी आप भरवा बनाने वाले हैं वो फूलेंगी नहीं। तो जैसे पूरी का बिल्कुल सख्त सा आटा बनता है वैसा नहीं बनाना है, उससे आपको थोड़ा सा हल्का बनाना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मसल मसल के आप इसका सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करें।
और बहुत अच्छी, आप इस तरह से ये फॉलो करेंगे ना तो आपकी कचौरियाँ बहुत अच्छी बनेंगी। मैं बताऊँ तो तकरीबन शायद मैं आठ साल बाद <laughs> इन कचौरियों को बना रही हूँ। तब हम दिल्ली थे, मैंने तब बनाई थी, क्योंकि हर बार आलस आ जाता था। थोड़ा सा काम तो बढ़ता ही है कचौरियों का, एंड एनी how oily तो बनती ही बनती हैं। तो मैं आठ साल बाद बना रही हूँ। और मैंने फ्राइंग का काम जो था ना, जैसे पूरियाँ वगैरह बनाने का काम है, वो शादी से पहले कभी किया ही नहीं था। मम्मी ने कभी करने ही नहीं दिया कि नहीं कढ़ाई का काम नहीं करना है, छींटे लग गए तो तो उन्होंने कभी नहीं करने दिया। तो ये सब मैंने शादी के बाद ही, पकौड़े तक बनाने जो हैं वो शादी के बाद ही शुरू किए थे। पता था कौन सी चीज़ कैसे बनती है, बट बनाई कभी नहीं थी। तो चलिए आटा हम मैंने ढक के रख दिया है और यहाँ पर आलू आप देख सकते हैं कि कितनी क्वांटिटी है, बिल्कुल छोटे छोटे से बेबी पटेटोज़ हैं ये। और इनको मैंने प्रेशर कुकर में बॉयल कर लिया था और ये रूम टेम्परेचर पर ही रखे रहे। फ्रिज के रखे हुए आलू आप यूज़ ना करें, अदरवाइज़ वो थोड़े से सॉगी हो जाते हैं और फिर वो स्टफिंग जो है वो बाहर निकलने लगती है। तो हमेशा रूम टेम्परेचर के, ना गर्म ना ठंडे, आपको रूम टेम्परेचर के आलू जो हैं वो यूज़ करने हैं। थोड़ा सा हरा धनिया है यहाँ पर, हरी मिर्ची है, एक प्याज है, इनको मैंने बारीक बारीक बिल्कुल काट लिया है। आप चाहें तो अदरक और लहसुन भी बारीक बारीक कटा हुआ यूज़ कर सकते हैं। मैंने वही चीज़ें ऐड की हैं जो मेरी फैमिली में पसंद की जाती हैं, तो मैंने बस यही तीन चीज़ें डाली हैं। बाकी आपके ऊपर है कि आप अदरक लहसुन भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो आलू हैं उनमें मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने डाला है रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा डाला है चाट मसाला और इसके बाद थोड़ा सा डाला है गरम मसाला और साथ ही टेस्ट के हिसाब से डाल दिया है सॉल्ट। और जो चीज़ें हमने चॉप करके रखी थी वो सारी चीज़ें हम इसके अंदर ऐड कर देंगे और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और बिल्कुल अच्छे से मिक्स करें ताकि जो मसाले हैं वो चारों तरफ अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो जाएं। कुछ लोग इस मसाले को फ्राई करके भी बनाते हैं, लेकिन मेरे घर में हमेशा से इसी तरह से बना है। इवन जो आलू के पराठे होते हैं वो भी बिल्कुल इसी तरह से बनते हैं, कभी भी फ्राई करके स्टफिंग तैयार नहीं की जाती है। और जो भी आप प्याज वगैरह डालते हैं, जब चीज़ें तली जाती हैं तो वो अंदर तक अच्छे से पक जाती हैं, तो ऐसा नहीं कि कोई चीज़ आपको इसमें कच्ची लगेगी। बट अगर आप चाहें तो थोड़े से ऑयल में ये सारी चीज़ें फ्राई करके भी बना सकते हैं। तो एंटायरली अप टू you कि आप किसको किस तरह का टेस्ट पसंद है। तो स्टफिंग यहाँ पे हमारी तैयार है। इसके बाद मैंने कढ़ाई में डाल दिया है ऑयल, सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ और बिल्कुल छोटे वाली मैंने कढ़ाई ली है। इसके बाद जो आटा है हमारा उसको हल्का सा ऑयल हाथ पे लगाकर एक बार मसल लेंगे और इसकी मैं पेड़ियाँ बनाकर तैयार कर लूँगी ताकि आटा जो है वो थोड़ा सा ठहर सा जाए और मुझे वर्क करने में आसानी हो। तो जितनी बड़ी आपको बनानी है कचौरियाँ उतना उतना आप इसमें से आटा तोड़ लें और लोइयाँ बनाकर तैयार कर लें।
और यहाँ पर डियर हस्बैंड जो है वो बना रहे हैं रायता। तो इन कचौरियों के साथ कोई सब्जी वगैरह नहीं जाती है, बस आम का अचार हो और आप रायता बना लें। तो दही ली है थोड़ी सी, उसमें डाला है थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर, साथ में थोड़ा सा सॉल्ट। एंड I know मैं थोड़ा सा थोड़ा सा बहुत बोलती हूँ, बट सारी चीज़ें जो हैं वो टेस्ट के <laughs> हिसाब से जाएंगी, तो इसलिए थोड़ा सा ही बोलती हूँ। तो थोड़ी सी डाल दी है यहाँ पर चिली फ्लेक्स और इसके बाद डाला है, अब डाला है भुना जीरा। शुरू में वो गरम मसाला था जो डाला था। तो ये चार चीज़ें जाएंगी, इन सारी चीज़ों को आप मिला दें। बाकी आप चाहें तो बूंदी का रायता बना सकते हैं, खीरे का बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो आप वो रायता बना लें। बस ये है मकसद है कि साथ में दही खाई जाए, that's it. तो चलिए रायता भी बनके तैयार है। इसके बाद यहाँ पर बनाना शुरू करते हैं हम कचौरियाँ। तो मैंने एक पेड़ी ली है, थोड़ा सा उसको बेल लिया है। बिल्कुल जिस तरह से आप आलू का पराठा बनाते हैं उसी तरह से आपको करना है। किनारे उठा के स्टफिंग को दबा दें और इसके बाद आपको इसको थोड़ा सा प्रेस करना है, किनारे इसके थोड़े से पतले कर लें और इसको बहुत ज़्यादा पतला आपको नहीं बेलना है। कचौरी जो है वो आप थोड़ी सी मोटी ही रखें, तो वो मोटी ही रखी जाती है और फिर फ्राई करने में आसानी रहती है। और कोशिश करें कि ये कहीं से फटे ना, आप इस तरह से इसको बेलें। आप चाहें तो सिर्फ हाथ से भी बढ़ा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप बेलनी बेलन जो है वो कुछ यूज़ करें, तो आप थोड़ा सा ऐसे ही करके भी बढ़ा दें, पर ये कि थोड़ा सा स्मूथ सा हो जाता है इससे, that's it. तो यहाँ पर ऑयल हमारा गर्म हो गया है और मेरी इस छोटी सी कढ़ाई की ज़रा आप हालत देखें, ये साइड से कैसी हो गई है। तो कचौरियों की तरफ तो कम ध्यान जाएगा, इसके ऊपर <laughs> ज़्यादा ध्यान जाएगा। तो क्योंकि इसमें मैंने पहले भी फ्राई किया था, ऑयल निकाल लिया था और मैंने फिर दोबारा से इसमें ऑयल डाला, तो वो जो साइड में थोड़ा बहुत भी ऑयल था <laughs> वो सारा जल गया। तो मुझे बड़ी मेहनत करनी पड़ी इसको साफ़ करने में, हाथ दुखने लगे, बट हो गई, चमक गई फिर से। तो ऑयल जो है वो आपको मीडियम हीट पर रखना है और मीडियम हीट पर आपको कचौरियों को सेकना है जब तक कि वो अच्छे से दोनों तरफ से ब्राउन ना हो जाएं, फूल जाती हैं, मस्त बनती हैं। और जब तक एक कचौरी आपकी यहाँ पर तली जाती है तब तक आप दूसरी बेल कर यहाँ पर तैयार कर लें। और थोड़ा सा ध्यान से ही करें क्योंकि ये हैवी होती हैं तो पलटते टाइम कई बार ऑयल जो है वो बाहर छिटक जाता है, तो बिल्कुल ध्यान से आपको इनको बनाना है। तो देखिए यहाँ पर जो हमारी लाजवाब कचौरियाँ हैं आलू की, वो बन के बिल्कुल तैयार हैं। ज़रूर ट्राई करना और जैसे हमने डिनर में खाई हैं, कोशिश करना कि आप लोग ब्रेकफास्ट में इनको खाओ। और जो मेरी सबसे बड़ी वाली बुआ है ना, जिनको हम बिब्बी बोलते हैं, तो बिब्बी बहुत अच्छी कचौरी बनाती हैं और वो बहुत फेमस है सारी रिश्तेदारी में। तो चलिए इसी के साथ एंड करते हैं आज की वीडियो। I hope आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आए तो like, share, comment and subscribe. और मैं Deepika आपसे मिलती हूँ कल एक और अच्छी सी प्यारी सी वीडियो के साथ। Till then you guys take care and I am sending lots and love to you all. Bye bye, thanks for watching. कैसा बना Advika Chaudhary?
Brilliant.
Brilliant. You want same?
Just like, just like a professional baker would bake it.
Really?
Professional.
Professional.
Professional. Why is there some icing on the table?
Serious.
Okay.
Mum,
Hmm.
congratulations. You are prof- You are a professional baker.
Thank you. <laughs> Thank you so much. Thank you.
Professional.